मधुबनी में बाइक की ठोकर से 18 वर्षीय युवक की दर्दनाक मौत, भेजा थाना क्षेत्र के नीमा गांव की घटना। मधुबनी जिले के मधेपुर प्रखंड अंतर्गत भेजा थाना क्षेत्र के नीमा गांव हटिया गाछी के समीप कोसी पश्चिम बांध पर बीते शुक्रवार की रात करीब 11 बजे एक बाइक चालक ने 18 वर्षीय युवक को ठोकर मार दिया। इस ठोकर से युवक की घटनास्थल पर ही दर्दनाक मौत हो गई। मृतक युवक दरभंगा जिले के घनश्यामपुर थाना क्षेत्र के नीमा गांव निवासी राम प्रसाद यादव का पुत्र अजीत यादव बताया जा रहा है। घटना की सूचना स्थानीय लोगों ने भेजा थाना पुलिस को दी। सूचना पाते ही भेजा थाना के थानाध्यक्ष सूरज कुमार ने पुलिस बल के साथ घटना स्थल पर पहुंचकर मृतक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल मधुबनी भेज दिया है। बताया जा रहा है कि मृतक युवा कोसी बांध पर पैदल जा रहा था। इसी बीच तेज रफ्तार से आ रहे बाइक चालक ने ठोकर मार दी। थानाध्यक्ष सूरज कुमार ने बताया कि आवेदन आने पर प्राथमिकी दर्ज कर आगे की कार्रवाई की जाएगी। स्थानीय लोगों के अनुसार मृतक अजीत यादव गांव में ही रहकर वेल्डिंग का काम करता था। मृतक कुल चार भाई बहन थे, जिनमें अजीत सबसे छोटा था। वहीं इस घटना के बाद गांव में मातमी सन्नाटा छाया हुआ है। वहीं परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। मधेपुर से संतोष मंडल की रिपोर्ट।